Hi guys, Current Affairs Funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में हम अप्रैल महीने के सभी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स कवर करने वाले हैं। ये सभी अपॉइंटमेंट्स हमने अपने डेली करंट अफेयर्स सेशंस में डिटेल्स में कवर किए हुए हैं। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा कि हमारी वन ईयर की मेंबरशिप आप अवेल कर सकते हैं, जिसके अंतर्गत आपको चैनल पर अपलोड होने वाली current affairs video PDF format में मिल जाएगी। इसके लिए आप टू फोर्टी नाइन रुपीज़ पे कर सकते हैं और ये मेंबरशिप आपकी एक साल के लिए वैलिड रहेगी। इसमें आपको जो भी हमारे daily current affairs PDF provide कराए जाते हैं वो आपको पीडीएफ में मिलेगा, वीकली पीडीएफ मिलेगी और मंथली पीडीएफ भी आपको इसमें मिलेगी। साथ ही टॉपिक वाइज जो भी हम करंट अफेयर्स वीडियो बनाते हैं, जैसे कि books and authors, days and themes, appointments, obituaries, important committees, ये सभी भी आपको पीडीएफ फॉर्मेट में प्रोवाइड कराई जाएगी। और इस मेंबरशिप को पाने का लिंक आपको इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। कोई भी आपकी क्वेरी हो, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D. So Siva Subramaniam Raman has been appointed as chairman and managing director of Small Industries Development Bank of India यानी सिडबी। सिडबी की स्थापना दो अप्रैल उन्नीस सौ नब्बे को हुई थी और इसका हेडक्वार्टर्स लखनऊ में है। भारत सरकार में वित्त सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर होगा option C, T V Somanathan has been designated as the finance secretary in the Indian government. Calcutta उच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर होगा option B, justice Rajesh Bindal has been appointed as the acting chief justice of the Calcutta high court. हाल ही में रासायनिक हथियार के निषेध के लिए संगठन के बाहरी लेखा परीक्षक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर होगा option B, G C Murmu has recently been appointed as the external auditor of the organisation for the prohibition of chemical weapons यानी O P C W. O P C W का हेडक्वार्टर्स द हेग नीदरलैंड्स में है। और साथ ही आपको बता दें जी सी मुर्मू ये भारत के फोर्टीन्थ कैग हैं यानी कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल हैं। पश्चिमी वायु कमांड मुख्यालय प्रशासन के वरिष्ठ अधिकारी के रूप में किसने पदभार संभाला है? सही आंसर होगा option A, P C Karkare took over as senior officer in charge of administration of headquarters Western Air Command. Western Air Command का हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है। नास्कॉम की पहली महिला चेयरपर्सन कौन बनी है? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option D. So Rekha M Menon has become the first women chairperson of NASSCOM. NASSCOM की फुल फॉर्म है national association of software and service companies और ये भी न्यू दिल्ली में लोकेटेड है।
Miguel Mario Diaz Canel को किस देश की कम्युनिस्ट पार्टी के पहले सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, क्यूबा। और क्यूबा की कैपिटल है हवाना और यहाँ की करेंसी है क्यूबन पैसो। अतनु चक्रवर्ती को किस बैंक का अंशकालिक अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? सही आंसर होगा option D, Atanu Chakraborty has been appointed as the part time chairman of HDFC bank. साथ ही फ्रेंड्स, HDFC bank के एमडी एंड सीईओ हैं शशिधर जगदीशन, हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में है। HDFC bank से रिलेटेड जो भी हमारे करंट अफेयर्स हैं जनवरी 2021 से लेके अब तक के, ये भी हम जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। हमने अपने डेली करंट अफेयर्स सेशन में इन सभी को MCQs फॉर्मेट में कवर किया हुआ है। देखिए, HDFC bank 21 social sector startups को स्मार्टअप ग्रांट्स प्रोवाइड कराएगा। तो याद रखिएगा, स्मार्टअप जहां भी होगा ये HDFC bank से रिलेटेड है। साथ ही एशिया मनी द्वारा HDFC bank को इंडिया का बेस्ट SME bank घोषित किया गया है। HDFC bank का एक कैंपेन है मुंह बंद रखो। HDFC bank ने स्मार्टअप उन्नति इस प्रोग्राम को लॉन्च किया है। देखिए फिर से स्मार्टअप आ गया है यहाँ पर। HDFC bank और रेड FM ने मिलकर लॉन्च किया है टैलेंट अनलॉक्ड प्रोग्राम। साथ ही नाबार्ड द्वारा HDFC की जो आसाम में ब्रांच है नगांव में, इसको best performance in micro finance का अवार्ड मिला है। साथ ही HDFC bank ने कॉमन सर्विस सेंटर यानी CSC का जो डिजिटल सेवा पोर्टल है, इसमें अपना जो चैटबॉट है EVA या ईवा आप कह सकते हैं, इसको लॉन्च किया है। एसोसिएट अटॉर्नी जनरल का पद संभालने वाले पहले भारतीय अमेरिकी एसोसिएट अटॉर्नी कौन बन गए हैं या बन गई हैं? सही आंसर होगा option A. So Vanita Gupta has become the first Indian American associate attorney to hold the office of associate attorney general. Murali M Natarajan को किस बैंक के प्रबंध निदेशक और सीईओ के रूप में फिर से नियुक्त किया गया है? सही आंसर होगा option A, Murali M Natarajan has been reappointed as the MD and CEO of DCB bank. DCB bank का हेडक्वार्टर्स मुंबई महाराष्ट्र में है, आपको जानना चाहिए। राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी नाडा के महानिदेशक यानी डायरेक्टर जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर होगा option D, Siddharth Singh Longjam has been appointed as the director general of national anti doping agency NADA. Claude Joseph को किस देश का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? सही आंसर होगा option A, Claude Joseph has been appointed the new prime minister of Haiti. Haiti की कैपिटल है पोर्ट ऑ प्रिंस और यहाँ की करेंसी है हैतियन गॉर्डे। वैश्विक समाचार एजेंसी रॉयटर्स की पहली महिला प्रधान संपादक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C, Alessandra Galloni has been appointed as the first woman editor in chief of global news agency Reuters.
भारत निर्वाचन आयोग के मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर होगा option D. So Sushil Chandra has been elected as the chief election commissioner in the Election Commission of India. तो इस तरह से पूरा स्ट्रक्चर है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं सुशील चंद्र, सुनील अरोड़ा को इन्होंने रिप्लेस किया है और इलेक्शन कमिश्नर है राजीव कुमार। गुइलेर्मो लासो को किस देश के राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है? सही आंसर होगा option B. Guillermo Lasso has been elected as the president of Ecuador. Ecuador की कैपिटल है क्विटो और करेंसी है यूएस डॉलर। ओहमोदो महामदो को किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए। सो नाइजर के प्रधानमंत्री के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया है। नाइजर की कैपिटल है नियामे और कैपिटल यहाँ की करेंसी है West African CFA franc. Ramkaran Verma को किस देश में भारत का राजदूत नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option A. Ramkaran Verma has been appointed as the ambassador of India to Gabon. Gabon की कैपिटल है लिब्रेविल और करेंसी है Central African CFA franc. National Council of Applied Economic Research की पहली महिला महानिदेशक कौन होंगी? सही आंसर है option D. Poonam Gupta will be the first women director general of National Council of Applied Economic Research NCAER। Pham Minh Chinh किस देश के अगले प्रधानमंत्री होंगे? सही आंसर होगा option C. Pham Minh Chinh will be the next prime minister of Vietnam. और साथ ही ये भी जान लीजिए वियतनाम की कैपिटल हनोई है और यहाँ की करेंसी है वियतनामीज डोंग। मिशन कर्मयोगी के तहत स्थापित क्षमता निर्माण आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर होगा option B. Adil Zainulbhai has been appointed as the chairperson of the Capacity Building Commission set up under the Mission Karmayogi. जो मिशन कर्मयोगी है तो ये एक ब्यूरोक्रेटिक रिफॉर्म से रिलेटेड है। जब सिविल सर्वेंट्स का रिक्रूटमेंट किया जाता है तो रिक्रूटमेंट के बाद जो उनकी ट्रेनिंग होती है, ट्रेनिंग में कुछ इस तरह से सुधार किए जाएं ताकि उनकी परफॉर्मेंस, उनकी सर्विस जो है काफ़ी परफॉर्मेंस इन जो है इन्हेंस हो सके, अच्छी हो सके, इस पर ये काम करने के लिए बनाया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही रूप से मेल खाता है? तरुण बजाज क्या रेवेन्यू सेक्रेटरी हैं? बिल्कुल है। अजय सेठ क्या इकोनॉमिक अफेयर्स सेक्रेटरी हैं? बिल्कुल है। ज्ञानेश कुमार क्या पार्लियामेंट्री अफेयर्स सेक्रेटरी हैं? बिल्कुल सही है। तो इसलिए सही आंसर होगा option D, all of the above. Bharat के 48वें मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, नुथलापति वेंकटा रमन या एन वी रमन आप कह सकते हैं।
आरबीआई के किस पूर्व गवर्नर को ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज का अतिरिक्त निदेशक नियुक्त किया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी। सो आरबीआई के जो पूर्व गवर्नर है डॉक्टर उर्जित आर पटेल, तो इन्हें जो है additional director of Britannia Industries appoint किया गया है। बीसीसीआई की भ्रष्टाचार निरोधक इकाई का नया प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर होगा option D, Shabbir Hussain S Khandwala has been appointed the new chief of anti corruption unit of BCCI. Atal innovation mission के लिए नए मिशन निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option B. So Chintan Vaishnav has been appointed as the new mission director for Atal innovation mission. साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए अटल इनोवेशन मिशन को 2016 में सेटअप किया गया था। वजोसा उस्मानी किस देश की राष्ट्रपति बनी है? सही आंसर होगा option B, Vjosa Osmani has become the president of Kosovo. Kosovo की कैपिटल है प्रिस्टीना और करेंसी है यूरो। ओएनजीसी के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक का अतिरिक्त प्रभार किसने ग्रहण किया है या किसने संभाला है? सही आंसर होगा option C, Subhash Kumar assumed additional charge of ONGC chairperson and managing director CMD. ACT accelerator के लिए WHO के विशेष दूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option A, Carl Bildt has been appointed as the WHO's special envoy for the ACT accelerator. काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ACT accelerator, इसकी फुल फॉर्म है access to COVID nineteen tools accelerator. तो ये एक जी ट्वेंटी कंट्रीज का इनिशिएटिव है और इसके तहत इनका जो टारगेट है ये है कि 2 billion doses of Covid vaccines secure की जाएं और जो टेस्टिंग किट्स हैं, जो भी इंपॉर्टेंट मटेरियल है, ये लो, जो, जो लो इनकम कंट्रीज हैं इनको प्रोवाइड कराया जाए, मिडिल इनकम कंट्रीज हैं इनको प्रोवाइड कराया जाए। मोहम्मद बाजूम किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? सही आंसर होगा option A, Mohamed Bazoum became the new president of Niger. सार्वजनिक उद्यम चयन बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर है option C, Mallika Srinivasan has been appointed as the chairperson of the public enterprises selection board. कर्मचारी राज्य बीमा निगम के महानिदेशक का कार्यभार किसने संभाला है? सही आंसर है option C, Mukhmeet S Bhatia took over as took over the charge of director general of employees state insurance corporation ESIC। L and T technology services के सीईओ और एमडी के रूप में किसने पदभार संभाला है? सही आंसर होगा option A, Amit Chadha took over as the CEO and MD यानी CMD of L and T technology services. Neelam Sahni को किस राज्य का नया राज्य चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा option D, Neelam Sahni has been appointed as the new state election commissioner of Andhra Pradesh.
अमेरिकी राष्ट्रपति जो बिडेन ने किस भारतीय अमेरिकी को डीसी जिला न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में नामित किया है? सही आंसर है option D. The US president Joe Biden nominated Rupa Ranga Puttagunta, जो कि इंडियन अमेरिकन है, एज जज of DC district court. Last question हमारे पास फ्रेंड्स, सोमा मंडल को standing conference of public enterprises का नया अध्यक्ष चुना गया है। वह किस महारत्न कंपनी की चेयरमैन है? सही आंसर होगा option A. Soma Mondal has been elected as the new chairman of standing conference of public enterprises. She is the chairman और चेयरपर्सन ऑफ सेल, यानी steel authority of India. I hope आपको हमारा ये सेशन काफ़ी पसंद आया होगा और साथ में आप सभी Current Affairs Funda को टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस आप सभी के लिए डालते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पर करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड टेलीग्राम पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.